क्राइम पिट्रोल सतर के आज के अपिसोड में मैं अनूप सोनी आप सब करता हूं तो हमें रास्ते से हटाने से भी परहेश नहीं करते आज का एक केस ऐसे ही कई मापदंडों से जुड़ा है जिस पर अपना पक्ष रखेंगे जाने माने क्राइम रिपोर्टर साहिल जोशी नमस्कार मैं हूँ साहिल जोशी क्राइम पेट्रोल सतर के इस एपिसोड में एक बार फिर में लेकर आया हूँ एक ऐसा अंदेखा अंसुना केस जो मुझे लगता है कि आपको देखना चाहिए अगर मैं आपसे कहूँ कि आपसे आप अपनी मर्जी से टीवी नहीं देख सक अपने मर्जी से घर के पाहर नहीं निकल सकते आपसे आपके घर में बिजली नहीं आएगी तो आपको कैसे महसूस होगा आपको घुटन महसूस होगी ना आपको लगेगा कि जैसे आपकी आजादी आपसे चीन गई हो लेकिन आपको इस बात का अंदाजा भी नहीं होगा क यह हमारे देश में ऐसे कई लोग मौजूद है जो ऐसी घुटन भरी जिन्दगी जीने को मजबूर है यह उनकी रोज के लडाई है और जब भी कोई इस लडाई में अपना सर उठाकर गहरी और स्वच्छन्द सास लेने की कोशिश करता है तो उसका हनन कर दिया जाता है अक्सर कई गुनाहों के मोटिव हमें चौका देते हैं कई गुनाहों के जगण्य कृत्य हमें हिला कर रख देते हैं लेकिन इस गुनाहा की कहानी में यह दोनों पहलों शामिल है बेद भाव से भरी इस दुनिया में मैं जब भी अपने बाबा की तस्वीर देखती तो मुझे लगता जिंदी की एक बहुत लंबी लड़ाई है और हमें इससे कदम कदम पे लड़ना है लेकिन मैं जब भी अपने घर से निकलती हूँ तो यही ख्याल आता है कि यह लड़ाई अपनी जगे हैं पर अपने परिवार की जिम्मेदारी उठाने के लिए मुझे अपने हालातों से समझोता करना ही पड़ेगा सुनो दो वर कर उदर भेज़ दो सापने बोला है उसको माई पर रख दो हाँ यह अच्छा कर यह तू अच्छा कर यह बहुत अच्छा अगले महिने से न तेरी पगार बहाद दोगा थैंक्यू साप एक छोटी सी विंती है हाँ बोलो ना आज मुझे अपनी बेहान को आंगन वाड़े की डॉक्टर नी के पास लेके जाना है तो क्या आज मैं जलती चली जाओ हाँ जाओ ना जाओ अच्छा कोई और समस्या होगी तो बता ना मैं ठिक कर दूँगा जाओ और अब इस बच्चे ने तो मेरे पर ही काट ली है इतना नेगेटिव क्यों सोचते हो दीदी और मा बनने का ऐसास तो हर मुसीबर से लड़ने की ताकत देता है तो तो ऐसे कह रही है जैसे तो कई बच्ची को जंग दे चुकी है मेरा बस चलता तो बच्चे को कपका गिरवा चुती होती बस दीदी सात्मा महिना है आपका और आप अब बच्चा गिराने की सोच रही हो चुप चाप डॉक्टर ने के पास चलो जैसी केर वो बोलती है आपको वैसी केर करनी है समझे आप ठीक है आपकी कमपणी की दवाई इतनी घटिया है कि अगर मैं अपने मरीज को दवाई न दू तो शायद बच जाएगा लेकिन आपकी कमपणी की दवाई खा के शर्टिया मरेगा वा और एक्स इतनी हाई आप मेरा समह बरबाद करनें अभ जा सकते हैं यह डोक्तर साब आप तो नाराज हुगığın देखिए हमारा अभधर का तोे चोली दामन का इसाथ होता है अगर आप हमारा साथ देंगे ना हम इतना फायदा करेंगे आपका सूच में ने सकते अब मैं तो कहता हूँ आ आपको क देखिए इसके बहले के मेरा दिमाग खराब हो और मैं आपकी सिहत खराब करदूँ, आप जा सकते हैं अनीता दी, मैंने अकबार में एक संदेश पड़ा था, इस बेद भाव से भरी दुनिया में हम बच्चों को यही सोचके लाते हैं कि जिंदगी देने वाला भगवान जिंदगी लेने वाले से बड़ा होता है मान ली तेरी बात, तब ही तो यह सब कुछ कर रही हो ना, यह तो बहुत अच्छा कर रही हो आप ओहो बन कर अपना यह ज्यान संदेश, मैं समझ गई, इस बच्चे को तो जन्द देना ही पड़ेगा, लेकिन इसके बाद में मैं जितेंदे से तलाग जरूर लोगी यह कैसी बात कर रही है अरीगा, बीन पती के तेरे और तेरे बच्चे का गुजर बसर कैसे चलेगा, हाँ यह तो आपको मेरी शादी कराने से पहले सोचना चाहिए था ना मा इस शादी ने मेरी जिंदेगी पे रंबा विराम लगा दिया है रस अच्छा हो जाएगा अच्छी बाती सोचा कर लुचा अरे दामा जी शुट आईए आईए दामा जी आईए हम आपके बारे में बात कर रहे थे, आईए ना बैठे हे कोश ही रहोंगे अरे नहीं नहीं दामा जी तारीव थोड़ी करोगे बैठे तू बच्चा पैदा करने के लिए यहां पे आके बैढ़ गई है वहां घर का सारा काम चूला चूंका मैं कर रहा हूँ तुझे वापिस लेने आया हूँ मैं अहा दामाद जी आपकी पत्नी है ले जाएगा लेकिन पहले बैठिए तो पुझे यहां से लेक के जाओंगा मैं समझी जी जा जी आप एक बात अच्छी तहीं किस तमझ लीजे जब तो दीदी को बच्चा नहीं हो जाता वो हमाय साती रहेंगी आपको खुद का होश तो रहता नहीं है आप दीदी को क्या सबालोगे अपट बूल रही है तू तुझे अकल नहीं एक्या निया क्या घर के दमाज से कैसे बात करते है तमीज सीखाव इसको अब कुछ भी बोल बोल रही है तू अब दमाजी सही कह रहे है अरे हमारे में पहले डेरीवरी ससुराल में ही होती है शूब माना जाता है जा नाश्टा का बंदो बस कर मुझे देर हो रही है और आपको भी चलना है हाँ हाँ आर यू मैं बैठी ना दामाजी आईए अरे कितने देर में काली लेकर आ रहे हूँ मैंने का था ना कि दस मिनट में आ जाया मैं क्लिन के बाहरी हूँ हाँ ठीक है आज़ो अरे दौक्तर साब चलो अरे जलो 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 अरे बैठाना काड़ी में चलो जलो क्या बग्त्तमीजी यही अरे आपी की सेवा में लगे है दौक्तर साब अरे अरे आपी कहा जा रही है अना बैठ छोड़ देता हूँ अरे आना राखी राखी अनिता दिती आप सुगंदा अभी तक घर नहीं आई तुमने उसे काम पर देखा था नहीं दिती और वैसे भी हम कई दिनों से मनोर सेट की बज़ा है रेवा शंकर के यहां काम कर रहे है आप मनोर सेट से बात कीजिए ना हलो मैं जितेंदर सुगंदा का जीजा शाब वो काम से घर नहीं आई आपको पता कहा है वो कुछ पता कला मैं तुम्हें मेरा दिल बहुत घबरा रहा अभी तो सुबह भी होने आई अपने सुगंदा के साम में होगी मुझे लगता है कि हमें पुलिस में रिपोर्ट लिखवाने चाहिए सुगंदा काम क्या करती है वो मनोहर सेट के यहां सुपरवाइजर है कल ये काम पर पहुंची थी हाँ साब मेरी मनोहर सेट से फोन पर बात हुई थी उन्होंने ये बताया था कि सुगंदा सुबह थोड़ा लेट पहुंची थी लेकिन अभी वो नहीं नहीं कहानी बना रहा क्या कहानी बनारहा साब वो बोल रहा है के सुगंदा उसके 50,000 लेके भागई है स्ट्र अप सुगंदा असा खारी नहीं सकती मनोहर जूट बोल रहा। मुझे दो इस पर शक्र रहे है अब सुगंदा का मोबाइल नमर दीजे हैं वो मोबाइल नहीं रखती साब मेरी बच्ची का पता कीजे मुझे बहुत फिकर नमर दीए अब लेफिकर रही हैं, जाल्दी पता लगा हैं सर मैंने ऐसा कब बुला कि सुगंदा मेरे पैसे लेके बाग गई यहां, बन भागो झोगा Mississippi मैंने उसको इतना बोला था कि भुखनधा को मैने 50,000 रुपए दिए THे यह 50,000 रुपए हैं ठीक है, सबी मजूरों को उनकी डिहारी दे दे अब भुट उसको वो लंब भर मिल वाले रोट पे चोड़के आया था, लेकिन साब वो साइट पे पहुंची नहीं। मुझे खुद फिकर हो रही है सब सुगंदा की। उसके पस 50,000 रुपए थे। सर क्या मालूं कि इसे लूट खशूट का शिकारत नहीं होगी। ये तो अपने 50,000 से जादा सुगंदा की फिकर कर रहा है। देखते हैं इसकी बाता में कितने सचाई है। लंबर मेल लोड पर जहां पर इसने सुगंदा की छोड़ा था, वहां पता करो। और इसके बाकी मुझदूरों से भात करो। हां सब, कल इस लड़की को हमने देखा था, सुभा जब हम लकड़ी लेकर जा रहे थे। उसके बाद गाड़ी में बैटकर चली गई थी। उस कार का नमबर में मेर कोछ आते तुमको। नमबर तो अंग्रेजी में था साब, तो वो तो हमको पता नहीं। लेकिन जिसके साथ वो गाड़ी में गई वो बात आसे कर रही थी जैसे वो एक दूसरे को जानते है साब। अचा वो कार दिखने में कैसी थी, कुछ पता है? हाँ साब काले रंगी थी। ये ऐसी कार थी गया? नई साब हाँ हाँ साब, ऐसी गारी थी। सुगंदा को एक ब्लैक रंग की कार में जाते वो देखा, ऐसा काउन है? जिसके पास काले रंग की कार है? नई साब, सुगंदा किसी कार वाले के साथ क्यों जाएगी? आपको कोई गलत फेमी हुई है? सुगंदा को किसी लड़के से है प्यार? सर, सुगंदा सिर्फ मेरी एक अच्छी दोस्त है, मेरा कोई अफैर नहीं चल रहा उसके साथ? तब तो तुम्हें पाता ही होगा कि तुम्हारी अच्छी दोस्त काफी दूनों से गायब है? हाँ, सर मैं, मैं खुछ शौक हो, सर वो अच्छानक से ऐसे कहां गयब हो गई अच्छे ये बताओ, बात सरफ दोस्ती तक थी, यह कहानी आगे बढ़ गई थी अब सर कहानी तो गाउवाले बना रहे हमारे रिष्टे को लेकर आप तो जानते सरगाओं में कोई साधन है निए अब सुगंदा मुझे कभी दिग घर जाते हो अकेले तो मैंनों से लिफ्ट दे दी बस तो तुम सुगंदा को लिफ्ट देते थे कभी बाइक से, कभी कार से और कभी काली का एक मैट तर हेलो हेलो सर ये किसी जानवर के लाश हो सकती हैं शायद किसी बंदर के बच्चे की किसी ने ऐसी रूमर पहला दी होगी गाउवाले बैग गए और इसको इलियन समझ बैटे इट्स यूमन फेटस माना ब्रून है ये सर, ये और राइट जहां सुगंड़ा देखी गई थी उस एरिया के कुछ ओफेंडर्स को पुलिस ने राउंड अप किया था कोहां रगा इस सड़की को तुम दोनों ने उस सड़की के साथ क्या किया अब माना कि हम लोग छोटी-मोटी-चोरी-चाकारी करते हैं लेकिन किसी लड़ीकी के साथ वो नहीं साथ इसका मजलब तुम दोन ऐसे मूह नहीं खोलोगे सुगंड़ा बिटा कहा हो तू? तुमारी बेटी सुगंदा जिंदा है तुम को रहो? एक बार सुगंदा से बात करवाद हो जल्दी आके मिलेगी तुमसे और हाँ उसकी गुंशुदगी की रिपोर्ट वापस ले लो आपका अंदाजा बिल्को चाही था सार गाहुआले जिसको इलियन के लाज समझ रहे थे फोरेंजिक रिबोर्ट में कन्फरम हो गया कि वो माना ब्रूनी है सर सुगंदा की फैमिली आईए उन्हें किसी ने फोन किया कि सुगंदा जिंदा है सर सबसे पहले मुझे सासों की आवाद सुनाई थी मुझे लगा कि वो सुगंदा ही थी और उसने मुझ से बात नहीं की फिर किसी आदमी की आवाज आई और वो बोला कि सुगंदा जहां भी है महाँ सही सलामत है आवाज किस की थी ? कुछ अदाजा ? क्या वह आवाज आपकी जान पहचान में किसी की थी ? हमें कुछ से बच नहीं आना साब जरूर कोई बड़ा गेम है अच्छा क्या बड़ा गेम है वो तो आप पता कीजिए साब हम कैसे बताए देखिए ना माची की हालत कितनी खराब हो रही है जिस नंबर से फोना आया था वो नंबर दीजी हा से सुगन्दा की महा को जेस नंबर से कॉल किया गया था यह नंबर हैढ़ाबाद मे। फिकाड़ी जेलिहा गया था लेकिन सर लास्ट काल के वाकT यह नंबर यहां 24 राज़िस्तान में एक्टिफ था अबड़योगकि कोड़काइज किया हूग ? साथ आईए यहाप अंदर जंगल अधिये पीज़े पीज़े चलिए आईए सर गाओ वालो ने बताए इस एरिया में रात को बहुत सारे कुत्थे भोग रहते मेरे कहल से कुत्थे ने बद्बू सुनके यह जमीन कुरेद दी यह दिखिए से फॉदभाँ चैरा कुमागर अच्छी से वाड़ी बहुती ब्रूटल माडर है सरम्तों सोच रहते हैं कि लड़की किसी काली कारवाले के साथ गाएब होगी थिर वो फोन कोड़ से अब अब यह यह लाड़ी तो अब यह लाड़ी लाज इस वह लाड़ी आश्या है जब उसका मर्डर हुआ, उस वक्त प्रेग्नेंट थी? सुगंदा तीन-चार महीने के प्रेग्नेंट थी, उसकी बॉड़ी पे किसी बहुती शाप अब्जेक्ट से घाव किये गए, ऐसा लग रहा है किसी ने सुगंदा के साथ बहुती गैरी रंजिशने का लिए, ताजजब की बात यह है कि लड़की तीन-चार महीने के प्रेग् कर नहीं, सब बॉड़ी तीन-चार दिन तक जमीन के नीचे दबी हुई थी, इसलिए डियाने डेस्टा हो गए होगे, लेकिन डॉक्टर्स कोशिश कर रहे हैं, श्यादू ने सुगंदा की बॉड़ी पे रेविस्ट के बाल या ऐसा ही कुछ मे रहे है, वेब अब के डियन उसकी फैमिली से मिलना पड़ेगा एक जोरदार तमाचा है क्या? सुगंदा प्रेगनेंटी? ये क्या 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 रहे हैं, साब आप सुगंदा का केस सुलजा रहे हैं या उसको बदनाम कर रहे हैं? हुआ ही कह रहे हैं, जो पोस्टमोंड रिपोर्ट में लिका क्या अब भी आप लोगों किसी पर शक नहीं? माँ चुप क्यो है आप? बोल दी क्यो नहीं? कर ये मात बताईए कुल्दीब से सो दिया कौन है ये? सूटरी जाती का रहेये से साब सुगंधा और बाबा उसके यां काम करते दे तो तब आपने पॉलिस रिपोर्ट ने खोई थी होज़िए आपके ये हवालदर परम जी वो भी थे तब थाने में साब आपकुछ बोल क्यों नहीं रहे है साप, साप मेरे बाबा को सिव इसले मारा गया क्योंकि उन्हें कुलदीब सिसोदा की ग्लास से पादी पी लिया और अपो नहीं रहे अब, अब केस बनाओ, वो स्पेशल एक्ट में देखो बिना गवाही के केस नहीं बनता तुमारे आलावा कोई गवाही नहीं दे रहा है कि कुलदीब सिसोदिया जी ने तुमारे पिता को मारा था अरे साप, इनके अपसर दरोगा ने हमारी एक रिसुए, यह भी बहुन करे ले कुलदीब पर केस करने के लिए सुगंदा कई दिनों से लोगों को इकटा करके गवाज उटाने में लगी हुई थी मुझे लगता है कुलदीब को इस सब के बारे में पता चल गया और इसलिए उसने सुगंदा से बना लेने के लिए अपने भरोसा कर लिए आपको पता भी है सुगंदा गवाप मोतिलाल थाकों एक नंबर का चोर था हूँ मेरी साइट से बिल्डिंग मटीरियल चुराता था अब इस बात को लेके मेरे कुछ हाज में और उसमें जगडा हो गया और यह मार पीट तो हुई नहीं और वो मुझपे संगी नारोब लगा रही है हमें इतना अंदाजा तो है कि सुगंदा के पिता के साथ क्या ना इनसाफी होगी और ये भी अंदाजा है कि आपके कितने गुरक धंदे चल रहे हैं बिना सबूत के बहुत कुछ कहते जा रहे हैं अगा सबूत भी ले आएंग पर ये क्या आप काली कार काली कार कर रहे हैं घर पस ऐसी कोई काली कार है ही नहीं कोई ठोच सबूत होना पेरे खिलाफ तो आणा वंदेरे में तीर चलाने से कुछ नहीं होगा पता लगा हो इसके पास ये इसकी जान प्राइचान में किसके पास से मॉडल की काले रंग की क और जिसन सुगंदा का मटर हुआ उसने एक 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 अक्टिविटी चक्कर हो गोगे साथ वैवब के कॉलिकोट्स के मताबिक वैवब की सुगंदा की फेरेंड राकी से काफी बाते होते थी तो क्या ये वैवब सुगंदा राकी दोनों के साथ टू टाइमिंग कर रहा था कि हो सकता है कि ये सुगंदा को वैवब और राकी के बारें पता चल गया हो और वैवब ने ही सुगंदा को इतरा आप इस राकी से मिलना पड़ेगी बालो जब क्यों हो चानती हो ना वैवब को हाँ सुगंदा वाला वैवब ना सुगंदा वाला वैवब तो मैं फोन क्यों करता था बात बाते होती थी तुम दोनों हमसे बात नहीं करता था वो हमारे फोन पे सुगंदा से बात करने के लिए फोन करता था क्योंकि सुगंदा के पास फोन नहीं था ना इसलिए तेरे दोस्त का फोन अभी तक नहीं आया तो तू ले ना नहीं यार तेरे पैसे कर जाएंगे वैसे भी वो सवाट को कॉल करता है पंदर सेकेंड अभी में बागी है अरे इसमें क्या हो गया कर वा यार टायूं का तपक्का है चल चल शुरू हो जा अच्छे वैबब तो कह रहा है कि सुगंदार वो सिर्फ दोस्त थे तुम बता सिर्फ दोस्त थे या दोनों में अफेर थे जिस तरह से वो दोनों बाते करत थे उससे ऐसा लगता था कि दोनों प्यार ही नहीं शादी भी करना चाहते थे सर एक इंफोर्मेशन मिलिया वाइभव के पास दो कार्स है उसमें से एक कार उसी मोडल किये जिसमें सुगंदा को बैट्टे हुए देखा गया था हाँ हाँ सर दो कार्स हैं मेरे पास पर मैंने कभी सुगंदा को उसमें लिफ नहीं दी और तुने सुगंदा को प्रेगनेंट भी नहीं किया नहीं सर तुम्हें पता है न कि तुम्हारा डियने सेंपल क्यों लिया गया पता है न बाद में अगर मुझे पता चला कि तुमने अरे सुगंदा तेरे दिमाग खरब हो गया अरे घर पे एक ही घड़ी थी वो भी तो निकाल रही है सम्मर केसे तेखेंगे क्योंकि मा अब इस घड़ी का टाइम खतम और हमारा टाइम शुरू हो गया मेरी नौकली लग गई है और देखना दीरे दीरे हम सारी चीज़े नहीं ले लेंगे अपना में किसी चीज की दरत नहीं पड़ेगी मा कब तक इस घड़ी को देखकर दोती रहोगी आज मैं इस घड़ी को उतार कर फेक देती हूं हाँ, फेक दे तू, घरी को उत्तार के फेक दे, ये टीवी, बर्तन, कपड़े, ये सब कुछ फेक दे जैसे सुगंदा लेकर आई थी ये घर में जैसे डियने रिपोर्ट आती, मुझे अपडेट करो सर, मैंने राकी के पिछले तीन महीन के कॉलिकोर्ट चेक किये तो पता चला कि जिस दौरन सुगंदा राकी के फोन से वेबब से बात करती थी, उसके ठीक बाद, राकी के फोन पर किसी रिवाशंगर का फोन आता था ये call आठ पैंतालिस तक चलती थी और उसके ठीक बात रेवा शंकर राखी के फोन पर फोन करता था और ये call चलती थी आठ पैंतालिस से आठ पच्पन तक और सर ये phone calls का pattern पिछले काफी जम्य से ऐसा ही चल रहा है हो सकते है सर रेवा शंकर और राखी का आपस में अफियर हो और ये दोनों कपल्स बारी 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 बात करते हो फोन पर एक काम करो इस राखी का फोन जब्द करो और उसका डेटा चेक करो आखिर पता थो चले के इंस सब के बीच में चल के रांद हमें अभी ब्रेकिंग यूज मिली है कि बेरा रेप और हत्याकान केस के एहम पात्र वैभव ने आत्म हत्या करने की कोशिश की है जानकारी ये भी मिली है कि उसकी हालत गंभीर बताई जा रही है हो सकता है कि उसका बच पाना भी मुश्किल हो ये इस केस में एक जवर्दस घुमाव है क्या वैभव ने ये कदम अपनी तताकतित गल्फरेंड के खो देने के सडमे में उठाया या फिर वो कुछ ऐसा जानता है जो उसके जानफर बनाई सर हमने वैभव के घर में सब जगे चेक किया लेकिन कहीं पे भी कोई सुसाइड नोग नहीं मिली दोक्रावस्ति वैभव की हलत अब कैसी है सर उसने काफी जादा मातरें पॉईजन ली नहीं हिल किया था हलाकि हमने सारा पॉईजन दो फ्रेश आउट कर दिया पर यह बताना बहुत मुश्किल है कि वह कब तक नॉर्मा लोपाएगा वैभव की हलत नाजग है अब यह पतान उसने गिल्ट में पॉजन लिया है या कोई और बात है सर अब यह एफेसल ओफिसर से बात की मैंने उनका कहना है कि सुगंदा को बांधने में जो रसी यूज की गई थी वो अफरीका के तंजानिया में बनती है अफरीका की रसी यहां अजर यह के स्पेशल टाइप की रसी है और अफरीका के तंजानी की रसी यहां कैसे आई पता लगाओ आसपास के अरिया में तंजानी से किसका कनेक्शन है साब, आपने फारुक और आकाश के इंफोर्मेशन निकानने के लिगा था फारुक के बारे में एक सॉलिड इंफोर्मेशन मिली है साथ? जी, फारुक का भाई साथ क्या मसला था उसका आपकी फैमिली से? साब, साथ? जाद, अनिता की शादी से पहले अनिता को परेशन किया करता था दीदी! दीदी! छोड़ो! अट? मा! मा! अब सुनते हो, में को कोई आवाज आ रही है अरे, क्या हूँ पटा सुगंड़ी? क्या हूँ? क्या हूँ? कब मीने तू? हमें सच में नहीं पता था कि ये सब में वो मर जाएगा साब हाँ साथ, साथ को जब हम लोग लाए थे तो वो मर चुका था तो उसक पुलिस रिपोर्ट क्यों की? सब लोग बोल रहे थे कि उसने सुगंदा की वहन का रेप करने की कोशिश की थी इसलिए हमारी बिरादरी में भी हमारा किसी ने साथ नहीं दिया यहां तक की कफरस्तान में दफन तक नहीं करने दिया साब उसको तो उसको तो मैंने खुद अपने खेट में दफना है तो इसलिए तुम पुलिस रिपोर्ट नहीं कर पाड़े पर फिर भी, तुमें अपने भाईस साथ की मौत का डःफ्टू होग बदला भी लेना चाहते होगे तो तुमने अपने भाई की मौत का बदला लिया मनिता की बेहन सुगंजा से तुमने उसको रेप किये और फिर उसका मार्डर किये और उसके बाद ने साब माना कि हम लोग चोटी मोटी चोरी चकारी करते हैं साब लेकिन किसी का रेप नहीं कर सकते हैं साब साब यकिन करो साब सर वईबो को हूश आ गया सर मैं जानता था सुगंदा के पेट पे मेरा बच्चा इसलिए तुम सुगंदा के साथ खेल खेल ले थे तुम्हें लगा के सुगंदा तुमारे खिलाफ कोई एक्षिन ना ले इसलिए उससे पहले तुने सुगंदा को नहीं सर्थ मेरे सुगंदा को कोई धोका नहीं दिया से हम दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं यार तुम इतना डर्ती कियो। हम दोनों प्यार करते एक दूसरे से और मैं चाहता हूं कि तुम अपनी मम्मी के पास जाओ और हमारे रिष्टी के बारे में अब सब सच बता दू प्याज़ब मैं मां को बताने के लिए बता दू लेकिन तुम्हारे परिवार वाले बहुत उचे हैं तुम जानती हो अच्छे से मुझे नहीं फरक पड़ता ये जाद बात उच नीच का तेको मैं बस इतना चाहता हूँ कि हम दोनों शादी करें हम दोने एक दूसरे के काफे क्लोज आगे फिर एक दिन एक दिन पता चला कि वो वो प्रेगनेंट सुगंदा तुम डरों मत मैं हुना तुमारे साथ मैं ख्याल रुकूंगा तुमारे और हमारे बच्चे गा तुम अगर इतने ही सचे हो तुम ने हमसे जूट की बोला मैं डर गया था सर सुगंदा से बहुत प्यार करता था उसके बिना जी नहीं सकता इसलिए मैंने सुचा मरने की सर अगर तुम बचके अभी भी क्या बता सच बोले और जूट बोले हो सकता है इस बार भी जूट बोले और यह कोई ड्रामा कर रहे हो सर, मैं कोई ड्रामा नहीं कर रहा है, सर. सच में सुगंदा से बहुत प्यार करता हूँ. मैंने नहीं मारा हूँ, सर. सर, राखी के फून का डेटा रेकवर किया है. उसके फून के मेसेंजी केप में एक वीडियो मेला, जो उसने डिलिट कर दिया था. खले करो, सर. इन वीडियो का सच के है? जो रेवाशंकर तुम्हें ब्लेक्मिल करने के लिए भेजता था. इन वीडियो के अलावा रेवाशंकर तुम्हें धमकी वरेवैंसेजी भी भेजता था. कि अगर तुम काम पर नहीं लौटी, तो तुमारे ये वीडियोज, वो इंटरनेट पे डाल देगे एक इसमें तेरा फाइदा ही फाइदा है जब काम पे जाना जा तो काम पे निख जाना मठ जा पर जितना मजदूली का पैसा होगा पूरा का पूरा पचाएगा और एक सबसे बड़ी बात पैसा कमाईगी तो अपने बाप का इलाज कर आपाईगी ना साब हम मजबूर थे और वो हमें सबसे पहले वाली शेर ले गया और वहां एक आदमी हमें और तो लड़कियों के साथ कार में बिठा कर कई और ले गया फिर रेवा शंकर मुझे अलग-अलग आदमियों के पास बेजने लगा क्या रेवा शंकर तुमारी तरह सुगंदा को भी इस धंदे में आने के लिए मजबूर कर रहा था रेवा शंकर अच्छे से जानता था कि सुगंदा इस धंदे के लिए नहीं मानेगी तो उसने मुझे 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 मना किया था सुगंदा को कुछ भी बताने से लेकिन एक दिन लव यू टू बाए राखी? क्या है ये सब? रेवा शंकर कबसे कर रहे थे ये साथ ये सब? और तो चुपा क्यो रहे हैं ये सारी चीजें? तो पोलिस के पास क्यो ने गई अब तक? सुगंदा मेरी मदद करना चाहती थी लेकिन वो मेरी खातर चुप थी लेकिन तुरांत उसने रेवा शंकर की नौकरी छोड़ दी थी मैं का इसे नौकरी पर नहीं आओ? क्यो? क्यो? अरे मैंने सोचा तुझे शेहर वाली साइट में बेजूगा? बहुत पैसा है वहाँ पर कोई काम नहीं करना तुमारा मुझे सब पता है शेहर में क्या धंदे करवाते हो तो सर उसके बाद से रेवा शंकर सुगंदा पर खुंदक खाये बैठा था लेकिन सब मुझे नहीं पता पुलिस रेवा शंकर द्वारा चलाय जाने वाले सेक्स रैकेट का परदाफास करते हुए कई पिम्स को अरेस्ट कर रही थी लेकिन सवाल यह है कि क्या रेवा शंकर की तलाश सुगंदा रेप और मुर्डर केस को कोई लीड दे पाएगी क्योंकि इस केस में कई अंगल अभी ओपन थे और अफरीका की रसी का अंगल इस केस को और भी पेचीदा बना रहा था शायद अफरीका के तंजानिया वाली इस रसी की लीड मिल गई है से मिलो जराश से अरे शालेंदर तोमर ने आज तक कभी कोई कच्ची डील नहीं की हाँ चाय वो लड़के हो या लड़किया लेकिन जरा ध्यान रहे ऐसे होने चाहिए जो जिन्दगी भर अफरीका में रहने के लिए राजी हो अरे साब आप आओ साब पदारो पदारो बैठ अरे राजराम साब के लिए चाय लेके आना मेरी वाली साब हमारे यहां के चाय बहुत फेमस है हमने तो सुनाए कि तुम भी यहां बहुत फेमस हो अफरीका में होटल बिजनेस और साथ में इंपोर्ट एक्सपोर्ट आप मेरी छोड़ो आप अपनी बताओ कि आपकी क्या तुम रसी में दरजसल इसकी मजबूती कम थी तो हम लोगों ने इस रसी का इस्तिमाल लाइट वेट पैकेजिंग में किया है पुलिस टेशनरी और पधा होगा कि हमारे यहां की स्टेशनरी आपके पाली, सिरोही और नागौर इन तीनों जीलों के ठाने का रसी से कनेक्शन है तो कहीं स्रुगंधा रेप और मर्डर केस में किसी पुलिस वाले की मिली बागत है नहीं है अमेर, एक काम करो, तीनों जिलों के पुलिस कर्मियों के लिस्टिंग करो, और पता लगाओ, उनने से किसके पास सेम कलर की और सेम मॉडल की कार है, जैसी कार में सुगंदा को अखरी बार बैठते हुए देखा गया था अखर करता करता आप है, अदोना हो तु कि के लिए-ट से य dönुचार करकंना democracy के अखरी य झाला हु़ धर में चलिए आप केवाओश। सरब नकी मुझा गुदा रहा है? अच्छा पराम रनेट तुम चलब कुलदीप सुसदिया को बचाने के लिए क्या तुमने प्रेम सुलंकी का साथ दिया था अब क्या ना कह जाते हैं यह पूछ रहा हूँ उसका जवाब क्या तुमने प्रेम सुलंकी का साथ दिया था नहीं सर रंदीब गुजर का नहीं? मेरे कजिन भाई उसके पास किस रंकी का रहा है? काले रंकी काले रंकी और सगंदा को आखरी बार किस रंकी कार में बैठे को देखा गया था? काले रंकी तुम्हारे कजिन के पास से मॉडल की काले रंकी का रहा है तुमने बताये को ने? सर आप कुछ भी कहें जारे सर मेरे कजिन के पास काले रंगी का रहे इसका मतलब आप उच्परि- इसका मतलब मैं तुम परशाक कर रहा हूँ अगर आपको लगता है कि मेरे कुछ किया है तो आप मेरे किलब इंक्वारी कीजिए और तुमारे कजिन की कार औलेडी फॉरेंसी के पास है एक बात याद रखना अगर मुझे पता चला कि सुगंदा को गाइब करवाने में तुमारा ज़रा भी हाथ था तो मुझसे बुरा कोई लिए होगा अब जा सकते हैं सर सर इंफॉर्मर से रिवांश अंगर का पता चल गया है वो अपने बुच्छतेनी गाओं में यहां से तक्रीबन 40 किलमेटर दूर ठास ओके सा मैं बता रहा हूँ ना मैं मैंने सुगंदा के साथ कुछ नहीं किया आप विश्वास तो कीजिए मेरा सुगंदा को तरह सेक्स रेकट के बारे में सब कुछ पता चल गया था तुझे डर था कि कहीं वो तरह परदा फाश ना कर दे इसलिए तुने सुगंदा को मर बाती हो ना वो किसी और की नफर्व की शिकार हुई और खामखाँ आप मेरे पर समय पर बात कर रहे हैं अपना ऐसे नहीं मौने गए पट्टी पसली एक कर्दुस की सर तरम के कजन के अलावा सिरोही थाने की ऐसा ही रागिश नाकपाल और नागवड थाने के सब इंस्पेक्टर अमजश शेक के पास वैसे ही मौडल की काली कलर की कार है सेम मौडल काली कार दिया सर और वो अपना कॉंस्टेबल परम उसके कजन की कार में फॉरेंसी को कुछ मिली नई सर और सर जब इन दोनों के रिकॉर्ड्स मैंने चेक किये तो पता चले कि राकेश नाकपाल वार्दात के दोरान ड्यूडी पे था लेकिन ही अमजश शेक दस दिन की लीप ने था देख अमजश सीधा सीधा सवाल पूछूंगा सीधा सीधा जवाब देदे बिना गुल-गुल गुमाई सुगंदा ने तुमारा क्या भी गड़ा था क्यों मारा उसे सर में सुगंदा होगा क्यों मारूंगा मेरा उसके साथ क्या लेने देना है वार्दात वाले दिन तेरी कार बेरा क्रॉसिंग के पास टोलनाका में कैप्चर होई और साथ तेरा काजन था, इतनी डिटेल बहुत है, यह और डिटेल दो हाँ सर, यह सच है कि मैंने यह सब कुछ अपने भाई साथ क्या बदला लेने के लिए क्या लेकिन यह बदला मैंने अकले नहीं लिए तो और कौन शामिल था तुम्हारे साथ बहुत मैं अटंकी कर लिए, और अब अटंकी ख़ता हूँ, बोलो मैं साथ से प्यार करती थी, उस राद हम लोग भाग लिए वाले थे लेकिन तब ही सुगंदा ने मुझे साथ के साथ देख लिया दीदी, कौन है यह? माम, बाबा, सुगंदा शुगते, माम, वोण, सुगंदा की वजह से साथ, उसे सब ने इतना पीटा, इतना पीटा क्यों हो? और मेरे बाबो जी ने भी उस पे रेप का इर्जाम लगा दिया भी जिन्दी की नरग बन गई, उस व्सुगंदा की वजह से इसलिए मैंने भी उसको नर्ब भेजने का सोच लिया इतने नफरत अपने खूँद की बहन से तुम जानती थी के वो प्रेगनेंट थी? हाँ मैंने उसको प्रेगनेंसी की दवा लेते हुए देख लिया था और मैं समझ गई कि ये वैबब का ही बच्चा होगा और फिर मैंने सोचा यही सही मौक है उससे बदला लेने का और अमजद भाई भी साथ की मौत का बदला उससे लेना चाहते और फिर प्लान के अपॉर्डिंग हम लोग उस दिन सुगंदा से रास्ते पर मिलें अरे आप? और ये कौन है? ये अमजद भाई है जी देंदर के दोस्ट अचानक में तबियत बिगड़ गई तु मुझे अस्पता लेका जा रे तु भी चाना ठीक हो ना? हाँ, शुरू अरे बीदी सुनो, क्या हुआ? बीदी? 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 शुआ जाओ मुझे जाओ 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 मुझे लाओ उसके बाद तुम नहीं इनकी मा को फून का कि ये और के सुगन्दा सही सलामत है जी हाँ सर दर असल हम लाश मिलने तक ज्यादा से ज्यादा टाइम भाई करना चाते थे हमें लगा था शायद टाइम बितने के बाद सुगंदा की तलाश खत्म हो जाएगे पुलीस वाले होकर ये कैसे भूल गए कि तलाश कभी खत्म नहीं होती जर्म जंदगी भर मजर्म का पीछा करता है और फिर उसे गर्दन से पकड़ कर कानौन की चोखट पदलाकट पटकता है जैसे कमदोनक पटका और तों बदले की आग में इतनी हो गई थी कि एक ही जटके में इतनी जिन्दगे बरबात करती अपनी होने वाली बच्चे की अपनी बहन की अपनी मा की वो नफरत जादा घातक होती है जब नफरत करने वाला अपने होशो हवाज ना खोकर अपनी नफरत को एक सोची समझी साजिश की शक्ल दे देता है सुगंदा के साथ भी यही हुआ भले ही उसने यह ना सोचा हो कि अपनी नفرت को निकालने के लिए आनीता उसकी जान भी ले सकती है लेकिन जब उसने आनीता को अमजद के साथ देखा तो उसे ये सोचकर सतर्ख हो जाना चाहिए था कि अमजद जैसा अनजान शक्स उस वक्त अनीता के साथ क्या कर रहा था अगर सुगंदा ने अहतियाद बरतते हुए अनीता के साथ सही तर्क किया होता तो शायद वya अपना बचाव कर सकती थी लेकिन सुगंदा का अनीता पर किया गया भरोसा उसकी सबसे बड़ी गलती बन गया अब मैं अनूप सोनी आपसे विदा लेता हूँ फिर मुलाकात होगी क्राइम पेट्रूल सतर्क में एक और नए केस के साथ और उस पर हमारे एक्सपर्ट के विशलेशन के साथ तब तक अपना और अपने परिवार का खयाल रखें सतर्क रहें सुरक्षित रहें और देखते रहें क्राइम पेट्रूल सतर्क जैहन